हेलो फ्रेंड्स, देखिए आज जिस शेयर के बारे में हम बात करने वाले हैं ये जस्ट Vedanta के तरह ही काम करते हुए हमें दिखाई देता है और नया शेयर है, कंपनी नई लिस्टेड हुई है, कंपनी बहुत पुरानी है लेकिन लिस्ट नहीं हुई है और बहुत अच्छी profit growth, sales growth company कर रही है। और अगर हम इसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो आप देखेंगे कि बहत्तर पॉइंट तेईस परसेंट का प्रमोटर्स के पास शेयर हैं और पब्लिक के पास है सत्ताईस पॉइंट सैंतालीस परसेंट। तो एक अच्छा शेयर होल्डिंग पैटर्न हमें देखने को म-, मिलता है कंपनी में। ये देखेंगे आप बहत्तर पॉइंट तिरपन परसेंट का है। यहाँ पर देखिए हिस्टोरिकल देखें तो 2021 से लेकर और अभी तक हमें यही प्रमोटर होल्डिंग देखने को मिल रही है। और सबसे बड़ी बात है कि इसमें देखिए कोई भी शेयर प्लेज नहीं है और प्रमोटर की जो होल्डिंग है ये 100% लॉक है, मतलब प्रमोटर अभी अपनी से-, जो शेयर होल्डिंग है उसको सेल नहीं कर सकते हैं। तो शेयर के प्राइस का गिरने का भी कोई डर नहीं है कि एकदम से शेयर को गिरा दिया जाए या उठा दिया जाए, ऐसा कोई डर नहीं है इस कंपनी में। और देखिए कल की ही डेट में 23 दिसंबर को कंपनी ने वन इस टू वन का बोनस शेयर बांटे हैं। तो कौन सी ये कंपनी है, क्या कामकाज करती है, देखेंगे। लेकिन उससे पहले यदि हमारे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती हैं। साथ ही साथ आप कोई शेयर हमसे डिस्कस करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे उस पर एक फुल एनालिसिस वीडियो बना दी जाए। देखिए कंपनी का अगर हम आर ओ ई देखें तो 50% से ऊपर का है, 51% है, और आर ओ सी देखें तो 64.4% का है। मार्केट कैप है कंपनी का सिर्फ 594 करोड़ का, करंट प्राइस 130 का है, पी है 41.6 का है, तो अच्छा है, ना ही बहुत ज़्यादा है और ना ही बहुत कम। बुक वैल्यू 15 की है, फेस वैल्यू है 10 की, तो स्प्लिट भी हो सकता है कि इन फ्यूचर हमें देखने को मिल जाए। डिविडेंड कंपनी देती नहीं है। बात करें कुछ कॉन्ज और प्रोज की, तो कॉन्ज देख लेते हैं सबसे पहले। कॉन्ज में देखिए बुक वैल्यू से ऊपर ट्रेड कर रहा है लगभग 8.5 गुना, और एक ये दे रखा है कि प्रॉफिट तो कर रही है कंपनी लेकिन डिविडेंड नहीं देती है, और जो अर्निंग है उसमें 6.5 करोड़ की अर्निंग इंक्लूड है, एक्स्ट्रा जो अदर इनकम है वो। लेकिन अगर हम प्रोज देखें तो देखिए ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री कंपनी है, और पिछले 3 साल का जो इसका आर ओ ई है वो है लगभग लगभग 69% का। और देखिए यहाँ पर आप अगर कंपाउंडिंग सेल्स ग्रोथ देखेंगे तो पिछले 3 साल से है 459% की, और प्रॉफिट ग्रोथ है 1131% का। और अगर हम सी ए जी आर देखें तो 250% का सी ए जी आर। और अगर बात करें इक्विटी पर रिटर्न की, तो रिटर्न ऑन इक्विटी हमें दिया है इसने 3 सालों में 69% का, और इस साल 51% से, तो बहुत अच्छा, बहुत ज़्यादा रिटर्न ये माना जाता है।
बात करें कंपनी के रिजर्व और कर्जे की तो देखेंगे आप रिजर्व हैं कंपनी के पास सैंतालीस करोड़ के और लगातार ये बढ़ रहे हैं पिछले तीन साल से। पहले देखिए जीरो होते थे लेकिन अब सैंतालीस हो गए हैं। और अगर कर्जे की बात करें तो जहां तीन करोड़ का दो करोड़ का हुआ करता था वहां अब भी चार करोड़ का कर्जा है। तो बहुत बड़ी बात नहीं है, बहुत छोटा सा एक कर्जा है एक कंपनी का। देखिए आप नाम देख सकते हैं नुपुर रिसाइकलर, और ये जो है मेटल स्क्रैप प्रोसेसिंग करती है, जो हमारा कचरा होता है उसको और रिसाइकलिंग करके इसे देखिए इंपोर्ट भी करती है कचरे को, और फिर उससे यहाँ पर तैयार माल बनाती है ये। और नॉन फेरस मेटल स्क्रैप भी इसमें भी काम करती है, साथ ही साथ जिंक स्क्रैप में, और मतलब बहुत सारे ऐसे चीज़ें हैं जैसे जिंक हो गया, एल्युमिनियम हो गया, जूरिक हो गया। तो ये सारे मेटल्स जो Vedanta जैसे माइनिंग करती है उसी की ये रिसाइकलिंग करती है। तो बहुत अच्छी कंपनी ये दिखाई देती है। देखिए जो हमारा मलेशिया आपने सुना होगा, मलेशिया, मलेशिया की पूरी जो इकोनॉमी है वो सिर्फ स्क्रैप पर ही टिकी हुई है। वो क्या करते हैं कि जो पुराने जहाज़ होते हैं उनको तोड़ते हैं, उनके कबाड़े को फिर रिसाइकल करते हैं और फिर उसको वो बेच देते हैं। तो ऐसा ही कामकाज कुछ ये कंपनी करते हुए दिखाई देती है हमें इंडिया के अंदर। तो फ्यूचर अच्छा हो सकता है कंपनी का। और दोस्तों पहले ही कहना चाहूँगा, छोटी कंपनी है, इन्वेस्ट करना ना करना आपके ऊपर बात है। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए था। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। और इन्वेस्ट करने से पहले फाइनेंशियल एडवाइज़र की अपने सलाह ज़रूर ले लें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।